ये है कि बहुत लोग ये जानना चाहते हैं कि आखिरकार हम जो जमीन जोत रहे हैं, मेरे पास रसीद भी नहीं है, केवाला भी नहीं है, तो अब क्या होगा। बहुत सारा समस्या है जमीन विवाद में, देखते होइएगा भाई भाई में लड़ाई हो जाता है, अगल बगल से लड़ाई हो जाता है। मेरे साथ दुर्गेश सर हैं। जमीन विवाद को लेकर जो समस्या चल रहा है, सर्वे में क्या क्या आपको दिखाना है, कैसे आपका जमीन प्रूफ होगा कि ये जमीन आपका है, क्योंकि इस पर कई सारे लोगों को प्रशिक्षण भी सर किए हैं, इसमें बहुत सारे जानकारी रखते हैं, इसलिए सर से सर आपका स्वागत है Exam Tour.
बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, बिहार सरकार के द्वारा जमीन सर्वे का काम चल रहा है, बहुत लोग हतोत्साहित है कि मेरा जमीन दूसरे के पास चला जाएगा या उनका जमीन मेरे पास आ जाएगा, क्या कुछ सब इसमें दिखाना पड़ेगा?
देखिए, सबसे पहली बात है तो कि जो भी लोग ऐसे समझते हैं, और मैं आपके चैनल के माध्यम से सभी लोगों को बताना चाहता हूँ, कुछ कुछ चीज़ क्लियर करेंगे।
हम्म। हम्म।
सबसे पहले है तो इन बातों से आपको डरना नहीं है, न घबराना है, ये आपके हित में है।
हम्म।
सबसे पहली बात है कि ये आपके हित में है।
हम्म। हम्म।
जमीन से संबंधित जो विवाद हैं उसी सारे चीजों के निपटान के लिए ये सर्वे हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे जमीन का जो दस्तावेज है वो बहुत पुराना है।
हम्म। हम्म।
मान लीजिए जो खतियान है वो खतियान सौ साल पहले का खतियान है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी जिनके नाम से खतियान मूल खतियान है वो अभी वो लोग हैं नहीं, उनके मान लीजिए कि बच्चे हैं नए तीन पीढ़ी चार पीढ़ी के हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस स्थिति में बिहार सरकार जो ये सर्वे कराएगी तो इससे नया खतियान बनेगा, तो ये आपके लिए अच्छा है।
हम्म।
सबसे पहली बात आपको ये समझना है, इसलिए आपको इस भ्रम में नहीं रहना है कि हमारा सरकार जमीन नहीं लेगी।
हम्म। हम्म।
ले लेगी।
लोग डर रहे हैं कि जो आम गैर मजरुआ है, खास गैर मजरुआ है, जिसको हम जोत रहे हैं या जिस पर मेरा मकान है, उसका क्या होगा?
बिल्कुल, ये चूंकि होता है, चूंकि जमीन तो बड़ा लोगों का जमीन से भावनात्मक लगाव रहता है, तो एक इस पर होना स्वाभाविक है।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन सबसे बड़ी बात है कि आपसे जमीन क्यों ली जाएगी, पहले मन में ये चीज करना है।
हम्म। हम्म।
आपके पास अगर सभी दस्तावेज है, आपने सरकारी जमीन को ऑक्यूपाई नहीं किया है, आपने किसी ऐसे जमीनों को अपने पास नहीं रखा है, तो फिर बिहार सरकार आपकी जमीन क्यों लेगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरी बात, अगर आपकी जमीन एक्टिव है तब भी नहीं लेगी।
हम्म।
तो इसीलिए आपको कुछ चीजों पर ध्यान रखना है और जिसके कारण आप अपने दस-, दस्तावेज को, डॉक्यूमेंट्स को तैयार कर लीजिए, तो फिर मुझे लगता है कि आपको डरने की जरूरत नहीं है।
हम्म। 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 देखिए, एकदम मैं चर्चा करूंगा जीरो से, ताकि जमीन का जो जानकारी होता है बहुत कम लोगों के पास होता है। बहुत सारा इसमें ऐसा ऐसा सवाल होता है जो आप नहीं जानते हैं। आपके पास यदि वो डाक्यूमेंट्स नहीं है तो वास्तव में आपके साथ समस्या हो सकता है। गांव में एक डर का माहौल है। सर, शुरू से बताइए क्या क्या डाक्यूमेंट्स चाहिए, क्या क्या उनके पास होना चाहिए।
देखिए, सबसे पहली बात है, जो पहला चीज अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि आखिर बिहार सरकार इसको जो है सो तैयार क्यों कर रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जैसा कि आपको पता होगा कि बिहार में भूमि से संबंधित जो है कई बहुत सारी विवादें आते हैं, बरसों बरसों से विवादें चलती है।
हम्म। हम्म।
दूसरी बात क्या होता है कि किन्हीं का एरिया कम है, किन्हीं का एरिया बढ़ जाता है।
हम्म।
तो इनमें सबसे पहला चीज है कि भूमि विवाद,
मतलब आ, वो रस, रजिस्ट्री ज्यादा कराए हैं, जोत रहे हैं कम।
बिल्कुल जी, रजिस्ट्री ज्यादा कराए हैं, जोत रहे हैं कम, या मान लीजिए कि रजिस्ट्री जो आ, मतलब चार कट्ठे जो आठ कट्ठा जोत रहे हैं।
हम्म। हम्म। चार कट्ठा कराया, जोत रहे हैं आठ कट्ठा। हम्म।
तो ये सब चीजें जो दिक्कत है, इन चीजों को दूर करना।
हम्म।
दूसरी चीज क्या है कि सरकार को अपनी जमीन का भी पता करना है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है सो जो सरकारी जम, जो उनका सरकार का अपना जमीन है, उस जमीन का जानकारी सर्वे से ही पता लगेगा।
हम्म। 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 तो सरकार वापस भी ले सकती है अपना जमीन।
रैयत हाँ, तो सरकार अपना वापस तो लेगी ही जमीन।
हम्म।
मान लीजिए कि सरकार के पास बहुत सारे विकासात्मक कार्य है, उन सारे कार्यों को करने के लिए सरकार के पास अपनी जमीन को पता लगना चाहिए कि किस मौजा में हमारा कितना जमीन खाली है, कितना जो है सो आम जमीन है, कितने जमीन को जो है सो हमने रैयतों को दिया है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसे पता लगाने के लिए ही ये सर्वे होता है।
हम्म। हम्म।
वैसे आप लोगों को पता होना चाहिए कि इस पर भूमि सर्वे मतलब जो हवाई सर्वेक्षण है वो हो चुका है, इसका वास्तविक सर्वेक्षण ये हो रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसमें सबसे ये चीजें हैं। दूसरी बात क्या है कि जो पुराना खतियान है उसको समाप्त करके नया खतियान बनाना है, ये इसका मूल उद्देश्य है।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा क्या है, पंजी टू और पंजी वन मतलब दोनों को ठीक करना इसका जो है सो मूल काम है।
हम्म। पंजीवन क्या है?
पंजी वन होता है जो सरकार के पास सभी प्रकार के खाता धारकों का, रैयतों के खाता धारकों का जो लेजर है वो होता है पंजी वन।
हम्म। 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 हम्म।
और अंचल कार्यालय में जो रैयतों से संबंधित जो विवरण होते हैं वो होता है पंजी टू।
हम्म। हम्म। तो दोनों सही करना है।
दोनों सही करना है, दोनों पर सही करना है।
हम्म, आगे। हम्म।
तो ये सारी चीजें हैं। अब यहाँ पर है कि जमीन के लिए आपके पास जो मेन दस्तावेज है वो क्या होना चाहिए।
हम्म।
तो मान लीजिए कि सबसे पहली बात है कि जमीन आपका है, तो जमीन आपके पास है तो आपके पास तो कोई कागजी प्रूफ होना चाहिए, वैसे तो आपके पास नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो कागजी प्रूफ में आपके पास खतियान हो या पुराने उस खतियान का नकल हो, या फिर मान लीजिए कि आपका केवाला है तो केवाला का पेपर हो, या फिर उस जमीन का रसीद हो, या रसीद अगर ऑनलाइन कटा हो तो वो भी अच्छा है, नहीं तो उसका पुराना अगर रसीद है तो वो, जिससे कि आप अपनी दावेदारी के समय में आप प्रूफ कर सकें कि हाँ ये जमीन मेरा है।
हम्म। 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 हम्म।
इसके अलावा आपके पास वंशावली होना चाहिए, केवाला का पेपर होना चाहिए, पुराना और नया जो है सो जमीन का रसीद होना चाहिए, ये सब चीजें।
हम्म। हम्म। रसीद नहीं है, डीड रहेगा तो काम चल जाएगा।
हाँ, रसीद नहीं है तो डीड रहेगा तो काम चलेगा, लेकिन उस रसीद नहीं है, जैसे डीड है रसीद नहीं है तो आप रसीद के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या नहीं तो डीड से भी काम चलता है।
हम्म। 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 हम्म।
ये
सर वंशावली में समस्या होता है। पहले वंशावली बनता था तो शायद अ, अ, बेटियों का नाम नहीं रहता था, अब बेटी का नाम देना है, क्या बेटी के घर वालों का भी नाम देना है कि केवल बेटी का नाम रहेगा, क्या है?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि नए कानून के अंतर्गत वैसे आप जब देखेंगे तो मुस्लिम पर्सनल लॉ के अकॉर्डिंग आपको आ, मुस्लिम महिलाओं को अपने पिता की संपत्ति में अधिकार था, तो हिंदू में भी ये चीजें आई।
हम्म। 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 हम्म।
तो अब हमारे यहाँ जो है सो बेटी को भी संपत्ति में अधिकार दिए हैं, सुप्रीम कोर्ट ने इसको माना है।
हम्म।
तो इस स्थिति से अब वंशावली में बेटी का नाम होना जरूरी है।
हम्म। हम्म।
अगर मान लीजिए कि आपके पास आ, मतलब उनका शादी हो गया तो आप केवल नाम देंगे, ऐसा नहीं है कि उनके बेटे का नाम देंगे, क्योंकि वो हैं तो उनका नाम देंगे आप और वही वहां से उनको दिखाना है।
हम्म। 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 हम्म।
हाँ, अब बहन के ऊपर में है, वो आप जमीन आपको दे देते हैं या आपसे लेते हैं या उसमें हिस्सेदारी करते हैं, ये उनका विवेक काम करेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन आपका दायित्व होता है कि वंशावली में उनको नहीं छोड़े, क्योंकि वंशावली वंशावली में छोड़ने के बाद कल अगर मान लीजिए दावेदारी आती है तो आपकी दावेदारी कमजोर हो जाएगी और आप बेवजह फिर विवाद में फंस जाएंगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो जमीन को विवाद से मुक्त करने के लिए जो भी उसके दावेदार हैं उन सब का नाम आना चाहिए।
हम्म। आना चाहिए।
जी।
जैसे वंशावली जो पहले बनता था कोर्ट के प्रक्रिया से बनता था, इस बार बहुत सारा सुधार किया गया है कि पंचायत में भी बन सकता है, आप ब्लॉक से भी बनवा सकते हैं, पंचायत के मुखिया वगैरह मिलकर सब लोग बना रहे हैं।
जी जी। हम्म हम्म।
सर और इसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए? अगर कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो क्या समय मिलेगा आपको डॉक्यूमेंट्स देने का?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि वंशावली जो कहे तो वंशावली पहले ऊपर से बनता था, वंशावली को पहले आपको अपना बना लेना है और उस वंशावली को आपको प्रूफ कराना होता है आम सभा में, और या मान लीजिए कि जो आपके मुखिया हैं लोकल स्तर पर इसको दिया गया तो प्रूफ करा लीजिए।
हम्म। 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 हम्म।
इसके अलावा जो आपको इसमें ध्यान रखना है कि आपके जैसे दस्तावेज बोले तो कागज ही आपके जमीन को प्रूफ करेगा,
हम्म। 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 आप प्रूफ नहीं करिएगा।
आप प्रूफ नहीं करिएगा।
हम्म।
तो आपके पास उस जमीन से संबंधित दस्तावेज होनी चाहिए और जहां कहीं भी आपको उसका डॉट है तो शिविर में आपको समय दी जाएगी।
हम्म। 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 सर घर का भी सर्वे होगा क्या?
आपको जी घर का देखिए अभी जो है सो रिहायशी भूमि का होगा, जैसे इसमें रिहायशी भूमि आवासीय भूमि होता है, उसके बाद जोत भूमि होता है, उसके बाद चौर का भूमि होता है, जल भूमि होते हैं और सरकार का वन भूमि होता है।
गांव। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो अभी सरकार जो है किसानों का सर्वे हो रहा है, तो अभी जो है सो आपको गांव से लेकर शहर तक सब जगह पर होगा और आवासीय और जोत सभी भूमि का जो है सो आपको इसमें सर्वे होगा।
हम्म। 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 सर किसी का घर अगर आम घर में जरुआ में बना है या खास घर में जरुआ में बना है, उनके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है, तब क्या होगा?
अब जैसे कि मान लीजिए कि सबसे बड़ी बात है कि आपके पास जो है सो मतलब सरकारी जमीन में आपकी जमीन है, तो निश्चित तौर पर वो जमीन जो है सो आपने इंक्रोचमेंट किया है, अतिक्रमण में आता है, तो सरकार उस जमीन को ले सकती है।
हम्म। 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 सरकार के ऊपर है।
हाँ, सरकार के ऊपर में है।
हम्म।
जब तक सरकार की इच्छा नहीं है, नहीं ले रही है, तो आप जोत रहे हैं।
तब तक आप जोतिए। हम्म।
कल सरकार को जरूरत पड़ेगा, मान लीजिए घर है, रास्ता का चौड़ीकरण करना है, तो आपके घर टूटेंगे, आपके जो मान लीजिए कुछ चीजें हैं तो वो जाएगी।
हम्म। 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 हम्म।
ये सरकार के ऊपर में है।
हम्म।
आपको एक बात ध्यान रखना है कि जमीन जो है सो बिहार सरकार की है।
हम्म।
हम लोग बिहार सरकार के जो है सो रैयत हैं, मतलब टिनेंट हैं, और उसके एवज में हमें मालिकाना हक मिलता है और लगान देना होता है।
हम्म। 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 हम्म।
जरूरत पड़ने पर आम आवश्यकता के अकॉर्डिंग सरकार जो है विकासात्मक कार्यों के लिए जमीन ले सकती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
बात समझ गए? इसीलिए संपत्ति रखना जो है अभी मौलिक अधिकार नहीं है, यह एक लीगल अधिकार है और इसी के अंतर्गत बिहार सरकार जो है सो जमीन ले सकती है जरूरत के हिसाब से, ऐसे नहीं ले सकती है।
हम्म। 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 ज़रूर हम्म। तो ये चीज़ है।
ये चीजें हैं।
जो भी देख रहे हैं आपके मन में मैं प्रयास कर रहा हूं कि अच्छे अच्छे एक्सपर्ट से इस पर चर्चा करें, ताकि आपका जो कंफ्यूजन है, जो बहुत सारा इंटरव्यू आप देखे होइएगा, तो आपके मन में कहीं से भी किसी भी प्रकार का कोई जमीन से जुड़ा हुआ प्रश्न हो, सर्वे से जुड़ा हुआ कुछ जानकारी चाहिए, नेक्स्ट वीडियो में मैं प्रपत्र कैसे भरते हैं, प्रपत्र में कहीं कोई गलती ना करें, ताकि यदि आप गलती करते हैं तो आपका प्रपत्र छत्र छट जाएगा, आपके साथ परेशानी हो जाएगी, सब कुछ चर्चा करेंगे। तो इसलिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जहां भी जमीन विवादित लगे उनको ये लिंक भेजकर उनको जरूर समझाइएगा कि उनका जमीन किसी का कोई लेने का हक नहीं है, बस आपको साक्ष्य दिखाना होगा।